तो लास्ट एपिसोड में आप लोगोंने देखा होगा कि हम लोगोंने कैसे भी करके हीरो ब्राइन को एंटिटी 606 की उस अनब्रेकेबल गिलासिस लेयर से बाहर तो निकाल लिया था लेकिन दिक्कत ये थी कि हीरो ब्राइन की हालत बहुत ही खराब थी और वो कुछ भी बोल नहीं रहा था के इतने में उस बंदे ने जिसने हमारी मदद करी थी उसने अपनी पावर्स के मदद से हम लोगों को किसी और वर्ल्ड में टेलिपोर्ट कर दिया था लेकिन हम लोगों के लिए अच्छी बात ये थी के उस टाइम पे एंटिटी 606 वहाँ पे नहीं था नहीं तो पता नहीं गाईस वो दरिंदा क्या करता बस एक बार कैसे भी करके हमारा दोस्त हीरो ब्राइन होश में आ जाए तो गाईस अब आएगा मज़ा क्योंके गोड ओफ एंटिटी का बेटा हम लोगों को ढूंटते ढूंटते खुदी मून पे आ चुका है और गाईस मैं आप लोगों को सची बता रहाँ के इस टाइम पे ये बंदा ना बहुत ज़्यादा गुसे में है पता नहीं ये क्या कर बैठेगा गाईस गुसे में मेरे को तो ऐसा लगता है के एंटिटी 606 और जीरो ब्राइन को अब तो कोई भी नहीं बचा पाएगा बापरे और उपर से गाईस बिचारे हीरो ब्राइन की हालत बहुत ही खराब है काश हीरो ब्राइन भी होश में आ जाए और ये दोनों मिलके एंटिटी 606 के इस मून वर्ल्ड को हमेशा हमेशा के लिए डिस्ट्रॉय कर दें लेकिन गाईस मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोग भी अपने माइंड में सोच रहे होगे के आखिर गोड ओफ एंटिटी का बेटा इतनी जल्दी मून पे कैसे आया और आया तो क्यों आया सच में यार जब आप लोग ये पूरी सचाई सुनोगे ना तो आपके पैरों से भी जमीन किसक जाएगी लेकिन उससे पहले गाईस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है के काफी लोगों ने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा कि मैंने अपनी पावर्स की मदद से Entity 606 और उसके भाई Entity 303 की स्टोरी पता लगाई है कि आखिर इन दोनों का जनम कैसे हुआ था और क्या इनको कभी खतम भी किया जा सकता है के नहीं और गाईस God of Entity के बेटे ने मेरे को बताया कि उसको पता चला है कि इन दोनों का एक फादर भी है जो इन दोनों से कई हजार गुना ज्यादा पावर्फुल है लेकन गाईस अजीब बात यह है कि इसने मेरे को बताया कि इन दोनों भायों ने मिलके अपने फादर को भी कहीं पे कैद कर रख़का है पता नहीं इसके पीछे क्या लोजिक हो सकता है लेकिन इसने मेरे को इतना बताया कि जब Entity 606 बहुती चोटा था मतलब बचपन में तो Entity 606 के फादर की नौच के फादर के साथ बहुती ज़्यादा गहरी वाली दोस्ती थी लेकिन दिक्कत वाली बात ये थी के उनकी तो बड़ों की आपस में दोस्ती थी लेकिन बच्चों की नहीं बनती थी मतलब एक तरफ तो Entity 303 और उसका भाई Entity 606 चोटे थे और दूसरी तरफ नौच का बेटा भी था जो इन दोनों से कई गुना ज्यादा खतरनाक था और इसी बात को लेके हर टाइम ये आपस में लड़ते रहते थे और गाइस एक दिन क्या हुआ इसने मेरे को बताया कि नौच का बेटा एक जगा पे अकेला था और Entity 303 उसको जाके मारने लगा लेकिन दिक्कत वाली बात ये हुई के उस टाइम पे नौच का बेटा बहुत ही ज़्यादा शक्ति शाली था और वो Entity 303 को मार रहा था और इतने में Entity 606 आता है और वो अपने भाई की हाला देकर बहुती गुसे में आ चुका था और उसने सिधा सिधा नौच के बेटे को अपनी पावर्स की मदद से खतम कर दिया था और गाईस उसी दिन से पता नहीं अभी इसके पीछे क्या लोजिक है के इन दोनों ने मिलके अपने फादर को ही कैद कर लिया और उपर से क्या पता के नौच भी अभी तक जिन्दा होगा या फिर उसको भी इन दोनों ने खतम कर दिया हो बापरे बहुती लंबी स्टोरी है गाईस बाकी की मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा लेकिन असल बात तो ये है जिसकी वजह से ये गौड ओफ एंटिटी का बेटा उपर मौन पे आया है वो ये है कि इसको पता चला है कि इसके बाबुजी गौड ओफ एंटिटी को भी एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स और इन सबी ने मिलके उपर मौन पे धोके से कैद कर रखा है भाई सहाब और इसलिए ये अपने बाबुजी को बचाने के लिए उपर मौन पे आया है क्यूंकि आप लोगों को तो पता है कि इसके पास एक स्पेशल पावर है जिसकी मदद से ये अपनी मतलब किसी का भी माइंड पढ़ सकता है और पता लगा सकता है कि सामने वाले के म माइंड में क्या चल रहा है और गाईस ऐसा हो सकता है कि इसने अपनी पावर्स की मदद से एंटिटी 606 का माइंड पढ़ा हो और इसको पता चला हो कि एंटिटी 606 ने इसके बाबुजी को कहा पे चुपा रखा है और गाईस फिलाल के लिए तो इस बंदे ने मेरे को कहा क फटफट यहां से सारे रोकेट उठाओ और हम लोगों को जाना पड़ेगा एक सेव जगा पर क्यूंकि इस टाइम पे तुम्हारे दोस्त हीरो ब्राइन की जान को भी बहुत ज्यादा खत्रा है विकॉज एंटिटी 606 किसी भी टाइम यहां पे आता होगा हम लोगों को टेलिपोर्ट कर रहा है तो ओके गाईस फिलाल के लिए तो गोड ओफ एंटिटी के बेटे ने अपनी पावर्स की मदद से हम लोगों को एक सेव जगा पे टेलिपोर्ट कर लिया है और इसका कहना है कि इस जगा पे यहां पे परिंदा पी पर नहीं मार सकता और इसलिए ग किट की मदद से नीचे जमीन पे जाना पड़ेगा और गाईस यहां पर मेरे को एक बात समझ में नहीं आ रही जबसे मैंने ये बात सुनी है ना के एंटिटी 303 और उसके भाई एंटिटी 606 ने मिलके अपने बाबुजी को भी कैद कर रखा है तो मुझे यह समझ में नहीं कोई भी ना खतम कर पाए और इसलिए उन लोगों ने अपने बाबुजी को भी कैद कर लियो क्योंकि आप लोगों को तो पता है जैसा भी हो बाबुजी तो आखिर बाबुजी होता है क्योंकि उन दोनों भाईयों को ऐसा लगता होगा कि जस्ट उनके बाबुजी को ही पत औरे ये दोनों इतना खतरनाक होंगे मैंने कभी अपने सपने में भी नहीं सोचा था और गाइस मैं आप लोगों को सीधा बता रहा हूं मेरे को तो पक्का ऐसा लगता है कि उन दोनों ने अपने बाबुजी को कहद करके इसी मून वर्ल्ड के अंदर छुपा रखा होगा अब क्या पता जब वो उनके बाबुजी अजाद होंगे वो उनको खतम करेंगे या फिर फिर से वो उन दोनों के साथ मिलके इस पूरे वर्ल्ड को तबाओ बर्बाद करने में उनकी मदद करेंगे भाई सहाब लेकिन फिलाल के लिए गाईस गोड ओफ एंटिटी के बेटे ने मेरे को कहा के तुम तुरंद यहां से चलो मेरे साथ क्योंके मैंने अपनी पावर्स की मदद से वो जगा देख ली थी जब मैं जमीन पे था जहां पर इन लोगों ने मेरे बाबुजी को कैद कर रखा है ओ भाई ये बंदा तो हम लोगों से दस कदम आगे जलता है क्या ही खतनाक वाली बात होगी गैस जब ये दोनों आमने सामने होंगे गोड ओफ एंटिटी का बेटा और एंटिटी 606 लेकिन एक मिनिट ये हम लोग कहां पे आगे भी लगता है सामने की साइट कोई है भाई साब अराम से हम लोगों को चाना पड़ेगा रुको आगे मत जाओ क्योंके हम लोगों को अभी नहीं मालूम के यहाँ पे कौन लोग रहते हैं गाईस वहाँ पे सामने की साइट दो बंदे भी है ओ माई गोड और इनके ड्रेस को देखे ऐसा लगता है कि यह एंटिटी 6006 के ही बंदी है क्योंके जब हम लोग पहली बार बून पे आये थे तो तब भी हम लोगों को ऐसे बंदे दिखाई दी एक एक मिनिट अरे हुआ क्या है कुछ तो बोलो क्या तुम इस जगा के बारे में कुछ जानते हो लेकिन ये सब तुमें कैसे फक्की बात है ये तो गाईस इस बंदे ने मेरे को बताया कि मैंने अपनी फ्यूचर पावर से देखा था कि वो बिलकुल ऐसी जगा थी जहां पर कुछ दिन पहले एंटिटी 606 ने मेरे बाबुजी को कहद करा था और उसके साथ एक और भी बंदा था जो बिलकुल उसकी तरह दिखता था और गाईस आप लोगों को याद होगा ना जब हम लोग एंटिटी 606 की एक बेस उठाया था भाई छे पे थी तो ओके अच्छी बात ये थी के मेरे पास एक oxygen tank और पड़ा हुआ था जो मैंने Entity 646 की base में से उठाया था लास्ट episode में जब हम लोगों ने Hero Brine को बचाया था तो ओके guys अभी हम लोगों का plan ये है के एक बंदे को मैं चटनी बनाऊँगा और दूसरे बंदे की चटनी वो बनाएगा भापरे कितनी कटन नाक है न भाई उसने तो एक ही war में उसको खतम कर दिया ये ले ये ये ले अरे यार इसको नीचे नहीं जाना था ओके बोसे खतम करता हूँ तो finally guys अभी हम लोग जा रहे हैं इस base के अंदर पता नहीं ये base है या कोई dungeon है मुझे बिल्कुल भी नहीं मालूम लेकिन कितनी डरावना है न अभी हम लोगों को एक के कदम फूक फूक के रखना पड़ेगा बाइदावे मेरे साथ एक बहुती बड़ी शक्ती है मुझे डरने की जरूरत तो नहीं है लेकिन फिर भी गाइस वो लोग भी सामने से कम नहीं है ये क्या चीज़े बे ये हम लोग कहां पे आगे भाई साब ये तो कोई मॉब लगते हैं और ये सामने की साइट डीमोन बात कौन है भाई साब ये तो कोई मॉब लगते है ओखी भाई साब ये तो वही मोब है जो उस बेस के अंतर था जहाँ पर इन लोगों ने हीरो ब्राइन को कहद कर रखा था भाई पहले तो मेरे को गोल्डन एपल खाके इन सबी को टपकाना पड़ेगा पता नहीं ये गोड ओफ एंटिटी का बेटा आप तक नीचे क्यों नहीं आया भाई ऐसा तो नहीं के उपर की साइट उसको कुछ मिल गया हो या फिर उसने अपने बाबो जी को खोज लिया हो बापरे मेरे को जल्दी से इनको खतम करके उपर जाना पड़ेगा एक बार अरे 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 मर जाओ यार क्या है भाई ये तो मेरा पीचा ही नहीं चोल ले मैं इनके बड़े लोगों को मारता हूँ और फिर छोटे छोटे मोब स्पॉन कर देती है भाई साब आई थिंक एक ही बचा है तो इसको भी टपकाना पड़ेगा मेरे को इसकी भी चटनी बनाने ही पड़े की ये ले ओके फाइनली गाईस मैंने इन सबी का खत्मा कर दिया और चलते हैं आगे ओ माई गोड ये कोन है भी गाईस सामने की साइट आप लोगों ने देखा कितनी बड़ा मोब है ये तो बिल्कुल सेम टू सेम वैसा मोब है ओ भाई एक तरफ तो ये मोब है और दूसरी तरफ मेरे साथ गोड ओफ एंटिटी का बेटा अब आएगा मचा पता नहीं गाईस क्या होगा लेकिन इन दोनों की फाइट देखने वाली होगी और सामने की साइट गाईस आप लोगों ने एक बात नोट करी इसकी आँखे तो देखो इसकी ऐसा लगता है कि एक जो आँखे न वो बिलकुल ही नहीं और दूसरी जो इसकी आँखे न वो रेड कलर की है और यहाँ पर बैट के ऊपर एक बंदा भी सोया हुआ है कहीं ऐसा तो नहीं कि असल में यही गोड ओफ एंटिटी हो लेकिन इसकी शकल तो बिलकुल ही अल दो लोग है भाई जो हीरो ब्राइन की तरह बिलकुल देखती है अब पता नहीं वो कौन है यार एक मिनटी ये गोड ओफ एंटिटी का बेटा पता नहीं कहा रहे गया मेरे को यहाँ पर देखना पड़ेगा भाई इसकी आँखे बिलकुल हीरो ब्राइन की तरह वाइट ग लेकिन यहाँ पर कुछ ना कुछ तो दाल में काला है गाईस अभी मैं आगे भी नहीं जा सकता अगर यहाँ पर एंटिटी सिक्स जीरो सिक्स आ गया तो ओ ओ एक मिनिट अरे तुम कहा चले गए थे यहाँ पर यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाले मोब है और वैसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच रहे थे मतलब तुमारे बाबो जी यहाँ पर बिलकुल भी नहीं है और सामने किस अरे उत्तिरी यह कहा चला गया बे भाई सहाब अब मैं करूं तो क्या करूंगा इस यह मोब तो बढ़ते ही बढ़ते जा रहे है और गोड ओफ के उपर की तरफ जा रहा हो इस मोब का मुकाबला करने के लिए पापरे अब क्या होने वाले लेकिन सबसे पहले मुझे इन खटूंगों को मारना पड़ेगा भाई इनको तो अराम से पेल सकता हूं मैं एक ही सौड की मदद से लेकिन यह यहाँ से बाहर नहीं आ पा रहे है अब देखो गाईस मेरे को ऐसा लगता है कि God of Entity का बेटा इस मोब को पेल देगा क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और आप लोगों को पता है कि मौन पर जस्ट एक ही ओ माई गोड यह क्या था भे गाईस आप लोगों ने देखा उसने अपनी एक सौड मारी उसक मतलब एक सौड पर इतने खतरनाक मोब को उसने खतम कर दिया अरे यह मेरे को डेमेज क्यों हो रहा है समझ में नहीं आ रही गाईस के आखिर यह बंदा मौन पर अपनी पावर्स को यूज कैसे कर रहा है क्योंकि आप लोग तो जानती है कि जस्ट एक ही Entity है जो मौन पर अ बेटा मौन पर अपने सारी पावर्स का यूज कर पाता तो सोचो यह Entity 606 के साथ क्या करता और अभी भी इसके पास इतनी पावर्स होंगी कि यह उंदर इंदों का मुकाबला कर पाएगा लेकिन एक मिनिट गैस यह है बो बंदा जिसको मैं देख रहा था काफी टाइम से अब पता नहीं यह कौन है और यहां पर क्यों सो रहा है हेलो हेलो तुम कौन हो अंकल जी हेलो गैस यहां पर तो God of Entity नहीं है लेकिन क्या पता यह कोई राज की बात जानता हो और यह हमें देख के कोई ढोंग कर रहा हो याद रखना मेरी बात यह पकार ढोंगी बंदा उठाओ भाई एक एक मिनिट मेरे को पीछे हटना पड़ेगा अब पता अरे यह क्या था भे मेरे को डैमेज क्यों होता है भाई पता नहीं क्यांसी पावर्स है इसके पास तो ओके गाईस इस बंदे का तो सारा ढोंग निकल गया मतलब मारे डर के एक दम से खड़ा हो गया ओ भाई साब लगता है गाईस कोई बड़ी बात है इसको ही देखना पड़ेगा शायद इसमें कोई इसका नाम है मरकरी मैप ओ अरे ये तो मरकरी का मैप है लेकिन तुम इतने यकीन के साथ ये कैसे बोल सकते हो अरे बाप रे बाप तो गाईस एक बहुत ही बड़ी दिक्क ये कुछ भी नहीं बता रहा था जब God of Entity की बेटे ने इसको अपने बारे में बताया कि मैं एक बहुत ही खतानाक मोब हूँ और मेरे पास future powers भी हैं जिसकी मदस से मैं future देख सकता हूँ और अगर तुमने मेरे को सारी सचाई नहीं बताई तो मैं इसी time तुमें खतम कर दूँगा क्योंकि अगर तुमने मेरे को जूट बोला तो मुझे तो already सचाई का पता है क्योंकि मैं future देख सकता हूँ तो guys मारे डर के इस बंदे ने हम लोगों के सामने सारी बात खोल दी और इसने हम लोगों को बताया कि तुम लोगों को कुछ गलत information मिली है कि God of Entity यहाँ पर है मैं मानता हूँ कि फिलाल के लिए वो यहाँ पर नहीं आया लेकिन मैं तुमें Entity 606 का पूरा प्लैन बता देता हूँ कि वो कुछी दिन तक मरकरी से मतलब God of Entity को यहाँ पर लेके आने वाला है और इस टाइम पर गाइस इस बंदे ने हम लोगों को साफ साफ बता दिया कि God of Entity यहाँ पर नहीं बलके Entity 606 ने उसको मरकरी में चुपा रखा है और उपर से Entity 606 दुबारा से मरकरी के लिए निकल चुका है और वो God of Entity को नहीं चुट अरे रुको तुमने उसको क्यों मार दिया बलके उसने तो हम लोगों को सचा ही बताई थी भाई बहुती टेड़ा बंदा है यह तो शायद यह नहीं चाहता के Entity 606 को या किसी को यह मालूम हो के हम लोग यहाँ पर आये थे तो गाईस इस बंदे ने जब भी यह सुना के Entity 606 दुबारा से मरकरी के लिए निकलने वाला है तो इसको एकदम से बहुती गुसा आ गया अपतानी यह क्या करेगा लेकिन उस बंदे ने हम लोगों को बता दिया के उस दरिंदे का बहुती खतरनाक वाला प्लैन है के वो हीरो ब्राइन को और गॉड ओफ एंटिटी को इन दोनों को यहाँ पर लाएगा इसी बेस के अंदर अभी लाया नहीं था बलके लाने वाला था इसलिए वो मरकरी गया है तो उन दोनों को वो यहाँ पर इस बेस के अंदर लाएगा इन दोनों की पावर से निकालके वो लोग इस पूरी माइनक्राफ्ट को हमेशा हमेशा के लिए तबाओ बरबाद करना चाते हैं बापरे गईस अब एक ही टाकत है उनको रोक सकती है इस टाइम पर या तो हीरो ब्राइन ठीक हो जाए या फिर गोड ओफ एंटिटी का बेटा तो गईस एक बहुत ही बड़ी दिक्कत हो चुकी है क्योंकि जैसे ही हम लोग एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स के फादर का पता लगाने के लिए जा रहे थे तो सामने की साइट ये दरिंदा एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स हम लोगों को दिखाई दिया मेरा मन है कि उस बंदे की बात साथ चोने वाली है कि एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स आज ही मरकरी के लिए निकलने वाला था ओ भाई लेकिन एक मिनिट ये गोड ओफ एंटिटी का बेट अने नहीं रुको रुको एकदम से ये गुसे में आ चुका है रुको तुमें अपने बाबुजी की कसम प्लीज जिदा रहो अगर तुम वहाँ पे चले गए तो हमारा सारा प्लैन खतम हो जाएगा क्योंके एंटिटी 606 को ये मालूम हो जाएगा कि हम लोग मून पे पहुंच चुके हैं कितनी मुश्किल के साथ मैंने इस बंदे को रोका है कि फिलाल के लिए ब्लीज तुम एंटिटी 606 के साथ फाइ पे बैठ के आई थिंक मरकरी के लिए निकल चुका है ओ माई गोड बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही गाईस के अब होने क्या वाला है क्योंके इस टाइम पे हम लोगों के पास जो रोकिट है ना हम लोगों को तो जल्दी से मरकरी जाना पड़ेगा उसके बाद पता नह गाईस के फिलाल के लिए हमें जल्दी से एक बार दुबारा से उस जगा पे जाना पड़ेगा जहां पर उन दरिंदों ने हीरो ब्राइन को कैद कर रखा था मतलब उसकी बेस में अरे बापरे वहाँ पर जीरो ब्राइन एंड होगा लाला तो पहले से होंगे क्योंके गाईस हमारा वहाँ पर पहुँचना जरूरी था और हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं हमारा आना इसलिए जरूरी था क्योंके हमें यहाँ पर रोकेट के लिए फ्यूल चाहिए ताके हम लोग रोकेट के अंदर फ्यूल डालके मरकरी पे जा पाएं लेकिन एक मिन देखो मैंने तुम्हें वचन दिया था ना तो गईस ये बंदा बहुत ही गुसे में है क्योंकि इसका कहना है कि तुम्हारी वजह से हम सब लोगों की जान खत्रे में आ चुकी है अंदर जीरो ब्राइन एंड होका लला सबी लोगों पर गुसा है क्योंकि उन लोगों ने 606 की कैद से आजाद करवाओगे लेकिन तुमने अपना वचन नहीं निभाया जैसे ही तुम्हें अपना दोस्त मिला तो तुम किसी और वर्ल्ड में टेलीपोर्ट होके निकल गए और सारा मलबा हम लोगों पर गिर गया इसका कहना है कि समझ में नहीं आ रही कि अब होने क क्या वाला है क्योंकि Zero Brine एंड होगा लला ने Entity 606 को सिगनल भेज दिया है कि तुम जल्दी से वापस लोटो जहां भी हो क्योंकि Hero Brine को उन लोगों ने आजाद करवा लिया है बापरे बाप एक मिनिट भाई ये God of Entity का बेटा Zero Brine एंड होगा लला से लड़ने के लिए अ ओमाई गोड गाई से लगता है कोई बहुत ही बड़ा संकटाने वाला है प्लीज तुम वापस आजाओ फिलाल के लिए पहले हमें Hero Brine को जिंदा करना पड़ेगा बिकोच तुम इन लोगों को नहीं जानते के ये लोग